हेलो गाइस, स्वागत है आपको blogs guru चैनल पे। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसे आप अपने Blogger पे quiz website बना सकते हो। quiz website बनाने के लिए आपको HTML coding की जरूरत पड़ते है। जो लोग HTML जानते हैं, XML जानते हैं, उस पे आसानी से वो quiz website बना लेते हैं। पर इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा एक टूल के बारे में जिससे आप क्विज के लिए अनलिमिटेड क्वेश्चन और MCQ type answer बना सकते हो। तो ये सब जानने के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। तो चलिए let's get started. दोस्तों अगर आप WordPress साइट पे ऐसा फीचर डालना चाहते हो तो आपको ये सब करना बहुत ही इजी है। जस्ट आपको एक प्लगइन को इंस्टॉल करना होगा। यहाँ पे क्विज लिख के प्लगइन सेक्शन पे सर्च करेंगे तो हजारों प्लगइन आपको मिल जाएगा, जिससे आप किसी भी एक प्लगइन को चूज करके उसको अपने साइट पे इंस्टॉल कर सकते हो और एक क्लिक पे सारे फीचर को ऐड कर सकते हो। तो अगर आपका Blogger साइट है तो इस पे जस्ट सिंगल ही पेज रहते हैं। इस पे आपको XML और HTML coding जानने की जरूरत है, उसके बाद ही आप quiz साइट बना सकते हो। पर मैं इस वीडियो में जो टूल आपको प्रोवाइड करूंगा तो उस टूल को आपको पहले इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद उस पे क्वेश्चन को क्रिएट करना है और आसानी से आप एक क्लिक करके ही सब कुछ कर सकते हो। तो दोस्तों टूल का नाम है हॉट पोटेटोज। इसका लिंक हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे आपको मिल जाएगा, नीचे लिंक है उस पे क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए। तो इस साइट पे आएंगे, आने के बाद यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना पड़ेगा। इंस्टॉल कर लेंगे और आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करके अपने पीसी पे इंस्टॉल कर लेना है। ये जो सॉफ्टवेयर, इसका जो खास बात है, ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, मतलब आपको किसी भी लाइसेंस परचेस करने की जरूरत नहीं है, आपको बिल्कुल ही फ्री में मिल जाएगा सब कुछ। सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल करने के बाद ऐसा इंटरफेस शो करेगा। इसका यूआई बहुत ही अजीब सा है, तो यहाँ पे देख सकते हो इस पे जे क्लोज है, जे मैच है, जे क्रॉस है, बहुत सारे फीचर इसके अंदर है। तो क्विज क्रिएट करने के लिए जे क्विज पे आपको क्लिक करना है, हाथ का सिंबल दिखाएगा, जे क्विज पे जाके क्लिक करना है। तो आप देख सकते हो क्वेश्चन का एक मॉड्यूल खुल गया है। इसके ऊपर में है टाइटल, ऊपर में आपको हेडिंग देना है, जैसे कि मैं देता हूँ ब्लॉगर्स। और यहाँ पे आपको क्वेश्चन क्रिएट करना है। मैं टाइम को सेव करने के लिए बहुत सारे क्वेश्चन को इस पे ऑलरेडी क्रिएट करके रखा हूँ, मैं आपको एक ही दिखाऊंगा और उसके बाद आप इसको क्रिएट कर सकते हो ऐसे सेम करके। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन ऑटोमेटिकली आ जाएगा, इसलिए क्योंकि ये फर्स्ट क्वेश्चन है। तो इस पे क्वेश्चन को लिखना है और उसके बाद नीचे है आंसर, लेफ्ट में आंसर लिखेगा और राइट में कौन सा करेक्ट है वो दिखेगा। यहाँ पे है मॉड्यूल एमसीक्यू नंबर वन, तो यहाँ पे आंसर नंबर वन मैं दूंगा कैनोनिकल। ये क्वेश्चन का मतलब है वेब पेज को रिडायरेक्ट करने के लिए कौन से कोड को यूज करते हो। तो यहाँ पे बी क्वेश्चन दे देता हूँ। उसके बाद थर्ड वाला है थ्री जीरो वन और यहाँ पे मैं देता हूँ नन। तो दोस्तों इस पे जो चार आंसर है इससे करेक्ट कौन सा है उसको आपको पहले फाइंड करना होगा। यहाँ पे देख सकते हो थर्ड वाला करेक्ट है इसलिए मैं इसको टिक करूंगा, एक करेक्ट है। और उसके बाद यहाँ पे आपको सेकंड को क्वेश्चन को क्रिएट करना है। सेकंड क्वेश्चन क्रिएट करने के लिए यहाँ पे क्वेश्चन के ऊपर एक सिंबल है नेक्स्ट, इस पे क्लिक करेंगे तो सेकंड वाला क्वेश्चन आ जाएगा। इसके जगह सेम करके आपको क्वेश्चन को डालना है। मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ, तो वीडियो को छोड़ना मत क्योंकि मैं इस पे इमेज कैसे ऐड करते हैं वो भी दिखाऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा पांचों क्वेश्चन ऐड हो गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फीडबैक का ऑप्शन है। फीडबैक का मतलब है ये जो क्वेश्चन आप अपने यूजर को कर रहे हो उसका जो आंसर होगा और उसके बारे में पूरा डिस्क्राइब आप करेंगे, उसके लिए ये फीडबैक का ऑप्शन है। और इस पे आप डालेंगे इसका फीडबैक तो भी शो करेगा उस जगह। तो मैं इसको ही कॉपी कर लेता हूँ और इस जगह पेस्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप किसी भी क्वेश्चन के अंदर फोटो देना चाहते हो तो यहाँ पे फोटो का भी ऑप्शन है। जैसे किसी भी क्वेश्चन को आप करते हो तो फोटो देंगे यहाँ पे a photo for web URL. यहाँ पे देख सकते हो आप insert a picture from a web URL. और यहाँ पे विड्थ हाइट आप कस्टमली सेट कर सकते हो या फिर ऐसे ही रख सकते हो। तो मैं इस पे ये लेंथ दे देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे ऑल टेक्स्ट आप दे सकते हो, ये एसईओ के लिए होता है, आप जानते हो अल्टरनेट टेक्स्ट। तो गूगल पे जो फोटो आप अपने क्वेश्चन के अंदर दिखाना चाहते हो उसको पहले सर्च करना है। मैं सर्च कर लेता हूँ। उसके बाद इमेजेस पे जाना है, गूगल इमेजेस पे जाएंगे। जैसे कि इस फोटो को मैं मेरे क्वेश्चन के अंदर दिखाना चाहता हूँ, इस फोटो को दिखाना चाहता हूँ क्वेश्चन के अंदर। तो यहाँ पे फोटो को पहले खोलेंगे, पूरा लोड हो जाएगा। उसके बाद फोटो के अंदर राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है कॉपी इमेज एड्रेसेस। यहाँ पे इमेज एड्रेस को कॉपी करना है। आपको डायरेक्ट कॉपी लिंक नहीं करेंगे तो यहाँ पे नहीं आएगा, कॉपी इमेज एड्रेस पे ही क्लिक करना है। और उसके बाद मॉड्यूल को खोलेंगे और इस जगह जो लिंक यूआरएल है इस जगह इस लिंक को पेस्ट करेंगे। और यहाँ पे अल्टरनेट टेक्स्ट है तो आप दे सकते हैं Blogger, ये एसईओ के लिए होता है। और यहाँ पे टाइटल आप अगर देना चाहते हो तो दे सकते हो। मैं इसको टाइटल ब्लैंक ही रखूंगा। क्वेश्चन को डिलीट कर देंगे और उसके बाद ओके पे क्लिक कर देंगे। बस इस पे आ गया है। तो हम इसको Blogger पे टेस्ट करेंगे कि कैसे दिखते हैं। तो उसके बाद आपको इसको एक्सपोर्ट करना है एचटीएमएल फॉर्मेट। आपको जाना है यहाँ पे फाइल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है create web page standard format, इस पे क्लिक करना है। जहाँ पे आप सेव करेंगे आपके एचटीएमएल फाइल को, तो यहाँ पे मैं देता हूँ क्विज, डेस्कटॉप पे मैं सेव करूंगा, सेव करूंगा और इसको मैं नथिंग कर देता हूँ। तो डेस्कटॉप पे एक एचटीएमएल फाइल शो कर रहा है, देख सकते हो एच टी एम एल क्विज नाम के। तो इसको आप खोलेंगे तो ब्राउजर पे देख सकेंगे कैसा दिखते हैं। तो देख सकते हो कितना सुंदर इस पे आ रहा है। तो अगर आप ये सब अननोन चीज को हटाना चाहते हो तो भी कर सकते हो, जैसे कि क्विज वाला चीज को और ऊपर में जो सिंबल है इस चीज को आप हटा सकते हो, नीचे कलर वगैरह चेंज कर सकते हो। दोस्तों अगर आप चाहते हो को थोड़ा मोड़ा और भी कस्टमाइज हो, ये नीचे कमेंट पे जरूर बताइए, डेडिकेटेड वीडियो जरूर बनाऊंगा। आपको इसको नोट प्लस प्लस पे खोल लेना है, इसको आपको कंट्रोल ए दबा के ऑल सिलेक्ट करना है और कंट्रोल सी दबा के कॉपी करना है, या फिर इसके ऊपर कॉपी करेंगे राइट क्लिक करके और उसके बाद अपने Blogger पेज पे सेव करेंगे। तो ये आप न्यूज पोस्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देता हूँ S E O M C Q questions. उसके बाद यहाँ पे है विजुअल फॉर्मेट पे, आपको इसको एच टी एम एल फॉर्मेट पे क्लिक करना होगा।
तो दोस्तों ये Blogger का नया वाला इंटरफेस है, इसलिए थोड़ा अलग है। तो आपको यहाँ पे पेंसिल का एक सिंबल दिखेगा इस साइड, और यहाँ पे एच टी एम एल व्यू इस पे क्लिक करेंगे तो एच टी एम एल फॉर्मेट पे आ जाएगा। तो इसको आपको सिलेक्ट करके डिलीट कर देना है और यहाँ पे वो जो कोड आपने कॉपी करे हो यहाँ पे जस्ट सिंपल से पेस्ट करना है और उसको फिर से कंपोज व्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ शो नहीं करेगा, मतलब कुछ देख नहीं पाएंगे। जब पोस्ट को खुलेंगे तो तब देख पाएंगे। तो इस पे जस्ट पब्लिश पे क्लिक करेंगे, कंफर्म, और इस पोस्ट को कोई व्यू करेगा तो जैसे कि मैं साइट को एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ।
जैसे ही खोलेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो तो भी इसके अंदर राइट करेगा तो राइट दिखाएगा। जैसे कि इस क्वेश्चन का आंसर है 301 तो करेक्ट यहाँ पे शो करेगा, करेक्ट। अगर आप गलत देते हो तो गलत शो करेगा, इनकरेक्ट। अगर आप गलत देते हो जैसे कि मैं देता हूँ नन, तो ये सॉरी ट्राई अगेन, मतलब ये गलत है तो गलत शो कर रहा है। तो यहाँ पे आपका स्कोर भी ऊपर शो करेगा, कितने आप राइट बोले हो और कितने गलत बोले हो वो भी यहाँ पे शो करेगा। तो यहाँ पे शो ऑल क्वेश्चन पे कोई क्लिक करेगा तो पूरा क्वेश्चन एक ही पेज के अंदर शो करेगा। तो इस पे आपको थोड़ा मोड़ा कस्टमाइजेशन करने की जरूरत है, जैसे कि नीचे वाला इसको हटाने के लिए आपको लेआउट सेक्शन पे जाना होगा और यहाँ पे पोस्ट के अंदर क्लिक करना होगा। नीचे ये सब आप हटा देंगे, रिलेटेड पोस्ट टैग, और यहाँ पे शेयर बटन को जरूर रखिए और ऑथर का नाम आप रख सकते हो। उसके बाद सेव पे क्लिक करना है। फिर से पोस्ट को रिफ्रेश करेंगे तो दोस्तों नीचे बाकी सारे चीज हट गया है, सिर्फ क्वेश्चन वाला शो करेगा और साइड बार में ये सारे कस्टमाइजेशन आप जानते हो, ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है। दोस्तों ये टूल का एक अच्छी बात है, इस पे जो एच टी एम एल कोड आपको जनरेट करके देगा, ये कोड आप WordPress पे भी कर सकते हो बिना किसी plugin को इंस्टॉल करके। WordPress पे ऐड न्यू पोस्ट पे करेंगे, यहाँ पे प्लस सिंबल दिखेगा, ऐड ब्लॉग पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे सर्च करना है एच टी एम एल।
H T M L custom H T M L code है। तो यहाँ पे जो आपने जनरेट करे हो इसको फिर से कॉपी करना है और यहाँ पे लेके पेस्ट कर देना है। तो ये पेस्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको जस्ट पब्लिश पे क्लिक करना है। तो इसको आप WordPress पे भी यूज कर सकते हो। तो दोस्तों आशा करते हैं इस वीडियो से आपको अच्छी मदद मिला है, इससे आप अच्छा एक quiz website बना सकते हो। वीडियो को देखने के लिए थैंक यू। ऐसी तरह ब्लॉगिंग रिलेटेड वीडियो और भी देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए गुड बाय, टेक केयर।